Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम सीखेंगे सूट की कटिंग करना और ये हमारा मेजरमेंट है, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए हम अपनी कटिंग शुरू करते हैं।
इस कमीज़ को बनाने के लिए मैंने दो मीटर ये कॉटन का फैब्रिक लिया है। इसे मैं ऐसे खोलकर डबल फोल्ड कर कर ऐसे बिछा दूँगी। ये देखिए, इस तरह से मैंने इसको
इसको बिछा दिया है, देख सकते हैं आप लोग। और ध्यान रखें कि आपके कपड़े में कोई भी श्रिंक या सुकड़न ना हो, आप प्रेस कर लें कपड़े को अच्छे से। और देखिए ये जो बॉर्डर दिख रहा है, यहाँ तक मैं इसकी लेंथ लूँगी। और ये जो ये सिंपल वाला कपड़ा आपको दिख रहा है, ये हमारा फोल्डिंग के लिए जाएगा। तो चलिए हम अपने शोल्डर का निशान लगाते हैं। तो जो शोल्डर है हमारा वो है 14 इंच का। जितना भी हमारा शोल्डर होता है हम हमेशा उसका हाफ इंच करते हैं। तो मैंने यहाँ पर सेवन इंच पर निशान लगाया है, 14 का हाफ सेवन होगा। तो ये देखिए सात इंच का मैंने यहाँ पर निशान लगाया है। तो हम क्या करेंगे, सेवन इंच लंबा और सेवन इंच चौड़ा एक हमें बॉक्स ड्रॉ कर लेना है। आप लोग देख सकते हैं मैं एक स्क्वायर शेप का सेवन इंच लंबा और एक चौड़ा एक बॉक्स बना रही हूँ यहाँ पर। ये देखिए ये हमारा शोल्डर का निशान लग गया है। अब हम सूट की गोलाई के निशान लगाएंगे, यानी कि चौड़ाई के। तो चलिए शुरू करते हैं। अब ये देखिए जो हमारी वेस्ट लाइन होती है वो हम ऊपर से हम ऊपर से 14 इंच पर रखते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर 14 इंच पर दोनों साइड ऐसे निशान लगाऊंगी और इन दोनों निशानों को ऐसे मिला दूंगी। तो ये देखिए ये हमारी वेस्ट लाइन है जो हम ऊपर से 14 इंच रखते हैं। और ये जो हम सेवन इंच का बॉक्स बनाते हैं, जो शोल्डर का जो हम बॉक्स बनाते हैं, वो वाली लाइन हमारी चेस्ट लाइन होती है। तो ये हमारी चेस्ट लाइन है और ये हमारी वेस्ट लाइन है। अब हम हिप वाला, हिप लाइन जो होती है हमारी, जहाँ हमारे चाक बनते हैं, तो वो हम मैंने यहाँ पर साढ़े इक्कीस रखा है। वैसे हम इक्कीस रखते हैं बट मेरे को थोड़ा नीचा पसंद है तो इस वजह से मैं हाफ इंच उसको बढ़ा देती हूँ। तो ये इक्कीस इंच पर मैंने ऐसे निशान लगाकर, सॉरी साढ़े इक्कीस पर ऐसे लाइन लगा दी है। ये हमारी हिप लाइन है। और अब हम क्या करेंगे, अब हम बॉटम का निशान लगाएंगे। तो ये देखिए जो ये बॉर्डर है नीचे वाला, ये वाला बॉर्डर जो है, यहाँ पर हम अपना जो हमारा बॉटम है उसका निशान लगाएंगे। तो ये देखिए मैं यहाँ पर भी एक ऐसे लाइन ड्रॉ कर दूँगी। ये हमारी बॉटम लाइन है। अब हम क्या करेंगे, मेजरमेंट के अकॉर्डिंग इस पर निशान लगाएंगे। तो जो हमारी चेस्ट है वो है अड़तीस। ये देखिए सारे निशान लग चुके हैं। अब जो हमारी चेस्ट है वो है अड़तीस, तो हम अड़तीस का वन फोर्थ करेंगे तो वो हमारा साढ़े नौ आएगा। तो साढ़े नौ पर निशान लगाकर यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच उसमें मार्जिन का प्लस किया है, देख सकते हैं आप लोग। और जो वेस्ट है हमारी वो है बत्तीस इंच, तो बत्तीस का वन फोर्थ आठ और उसमें मैंने डेढ़ इंच प्लस किया है मार्जिन के लिए।
और जो हमारी है वो है थर्टी नाइन तो थर्टी नाइन का वन फोर्थ आया यहाँ पर पौने दस और उसमें मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच मार्जिन का प्लस किया है। और जो हमारे सूट का बॉटम है वो मैंने रखा है यहाँ पर साढ़े दस और उसमें मैंने फिर डेढ़ इंच यहाँ पर मार्जिन का प्लस किया है। और अब हम क्या करेंगे, जो हमारा बॉटम की जो फोल्डिंग होगी नीचे से, हम उसका निशान यहाँ पर लगा रहे हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ पर इसको निशान लगा लिया है। ये मैंने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा और कपड़ा लिया है। और फिर दोबारा से इसमें भी साढ़े दस और यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच मार्जिन का प्लस किया है। तो ये हमारा बॉटम की फोल्डिंग का निशान लग गया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा फिटिंग वाला फिटिंग वाला निशान है, उसको फिटिंग वाले निशान से ऐसे मिला देंगे और जो मार्जिन वाला निशान है, उसको मार्जिन वाले निशान से ऐसे मिला देंगे। एंड then again हम वेस्ट लाइन से लेकर हिप लाइन तक भी ऐसे ही करेंगे। फिटिंग वाले को फिटिंग वाले से, मार्जिन वाले को मार्जिन वाले से। और अब ये बॉटम लाइन से लेकर हिप लाइन तक भी हम वैसे ही करेंगे। देख सकते हैं आप लोग, फिटिंग वाले निशान को फिटिंग वाले निशान से और मार्जिन वाले मार्जिन वाले निशान को मार्जिन वाले निशान से। ये देखिए, हमारे ये सारे निशान लग चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम आर्म होल का निशान लगाएँगे। तो जो हमारा फ्रंट साइड का आर्म होल होता है, वो हमारा गहरा होता है। तो मैंने यहाँ पर हाफ़ इंच अंदर की साइड ऐसे निशान लगाकर और नीचे टेप टेढ़ा रखते हुए ऐसे तिरछा मार्क लगाया है इसको गहराई देने के लिए। और अब मैं आर्म होल की ऐसे गोलाई दे दूँगी। ये देखिए, आपको ध्यान रखना है कि जो आपका फ्रंट साइड होता है वो हल्का सा गहरा होता है। और अब ये मैंने नेक का निशान लगाया है यहाँ पर तीन इंच और यहाँ पर ऐसे हाफ़ इंच लगाकर मैं ऐसे ये कंधी का निशान लगा लगा लूँगी। जो हमारी कंधी होती है वो हल्की सी तिरछी होती है, इस वजह से ये हाफ़ इंच हम डाउन रखते हैं। और अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। ये देखिए, एज इट इज़ हम इसकी कटिंग कर देंगे। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आर्म होल में कम हम कभी भी मार्जिन नहीं लेते हैं, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और बाकी जो हमने निशान लगाए हैं साइड्स के, उसमें तो हमने ऑलरेडी मार्जिन का निशान ले ही रखा है, लगा ही रखा है, तो इस वजह से हम उसको उसी निशान पर कट कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें एज इट इज़ जैसे हमने निशान लगाए हैं उसी पर हम कट कर देंगे। ये देखिए, हमारे फ्रंट साइड की कटिंग हो चुकी है। अब हम बैक साइड की कटिंग करेंगे। तो बैक साइड काटने के लिए भी मैंने वैसे ही सेम डबल फोल्ड में ऐसे कपड़ा बिछा लिया है, आप लोग देख सकते हैं। और अब उसके ऊपर मैं जो मैंने फ्रंट साइड काटा था उसको अच्छे से ऐसे बिछा लूँगी। और ध्यान रखना है आपको, आपके कपड़े में कोई भी श्रिंक या सिकुड़न ना रहे और बिल्कुल अच्छे से आप उसको इसके ऊपर बिछाएं, वरना आपका फ्रंट और बैक आगे पीछे मतलब थोड़ा बड़ा छोटा भी हो सकता है। आपको बहुत अच्छे से इसको बिछाना है। ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से इसके ऊपर बिछा लिया है। अब हम क्या करेंगे, हम इसके आर्म होल का निशान लगाएंगे। तो जो हमारा बैक साइड का आर्म होल होता है वो फ्रंट वाले आर्म होल से हाफ इंच एक्स्ट्रा होता है। तो देखिए, हाफ इंच पर मैंने ऐसे निशान लगाकर इसको ऐसे गोलाई दे दी है आर्म होल की, देख सकते हैं आप लोग। और बाकी का हमारा बिल्कुल सेम होता है बैक साइड भी।
तो अब मैं उसी, जो फ्रंट है हमारी, उसी के अकॉर्डिंग मैं इसको ऐसे कट कर दूँगी। आप चाहें तो इस पर निशान लगाकर भी कट कर सकते हैं और अगर आप कपड़ा रख कर कट कर सकते हैं तो आप वैसे भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैं आर्म होल सिर्फ निशान के अकॉर्डिंग काटूंगी, ये देखिए इस तरह, और बाकी का मैं एज इट इज़ जैसे हमारा फ्रंट साइड है वैसे ही काटूंगी। ये देखिए, तो ये हमारे बैक साइड की भी कटिंग हो चुकी है। ये देखिए, हमारी बैक साइड की भी कटिंग हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारे निशान है यहाँ पर हम कट लगा देंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें ये छोटे-छोटे कट लगा देने हैं यहाँ पर। जहाँ भी हमारी फोल्डिंग होती है वहाँ हमें ऐसे कट लगाने चाहिए, ताकि जब हम चाक वगैरह बनाएं और फिटिंग दें तो वो अच्छे से हमारी बिल्कुल एक जैसी आए। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर ये नोचेस या कट जो आप बोलते हैं वो लगा दिए हैं। अब, अब हम क्या करेंगे, ये देखिए, और मैं इसकी लेंथ बता देती हूँ आपको। जो इसकी लेंथ है वो इकतालीस इंच है, क्योंकि मेरा बॉर्डर इतना ही था तो मैंने इतनी लंबाई ली है। आप अपने अकॉर्डिंग बड़ी या छोटी कर सकते हैं लंबाई, और बाकी सब कुछ सेम ऐसे ही कटता है। अब ये देखिए, मैं आर्मोल को नाप रही हूँ, तो जो आर्मोल है हमारा वो दस इंच आया है। ये देखिए, साढ़े आठ ये, और उसमें डेढ़ इंच मार्जिन का प्लस है। अब इसी के अकॉर्डिंग हम अपनी स्लीव्स कट करेंगे। तो स्लीव्स कट करने के लिए मैंने ये कपड़ा लिया है, और ये जो बॉर्डर है हमारा, ये हमारा जो स्लीव्स होगी उसका बॉटम रहेगा। तो देखिए, इस बॉर्डर को हमें ऐसे आपस में ऐसे मिला लेना है बिल्कुल अच्छे से, और इसको हम ऐसे डबल फोल्ड कर देंगे। हम इसको डबल फोल्ड इसलिए कर रहे हैं क्योंकि मैं जो दोनों स्लीव्स हैं उसको एक साथ कट करूँगी, इसलिए इसलिए आपको अपने जो बॉर्डर है वो बहुत अच्छे से मिलाने हैं ताकि जो आपकी स्लीव्स हैं वो एक जैसी कटें बिल्कुल। इस बात का आपको ध्यान रखना है। ये देखिए, इस तरह से हम इसको बिल्कुल अच्छे से बिछा देंगे ताकि कोई भी श्रिंक वगैरह, सिकुड़न वगैरह ना रहे। और अब यहाँ पर मैं आर्म होल था हमारा दस इंच का, तो मैं यहाँ पर दस इंच पर ऐसे निशान लगा रही हूँ। और बॉर्डर भी साथ के साथ मैं देख लेती हूँ कि वो आगे पीछे तो नहीं है। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से हमारा हो गया है, मिल गया है बॉर्डर। और अब हम इसको यहाँ से ऐसे फोर्थ फोल्ड कर देंगे इस तरह से। ये देखिए, इस तरह से हम इसको ऐसे फोर्थ फोल्ड कर देंगे क्योंकि हम दोनों स्लीव्स एक साथ कट कर रहे हैं। और इसके बॉर्डर को मैं अगेन अच्छे से बिल्कुल सेट कर दूंगी, बिल्कुल अच्छे से मिला दूंगी। ये देखिए इस तरह से। और अगर आप बिगनर्स हैं तो आप कॉटन के ही फैब्रिक पर ट्राई करना, वो उस पर बहुत आसान होता है करना। अब हम क्या करेंगे, अपनी लंबाई का जो लेंथ है हमारी स्लीव्स की उसका निशान लगाएंगे। और ये जो खुला वाला हिस्सा है ये उस साइड रखना है और बंद वाला हिस्सा अपनी साइड रखना है। इस बात का ध्यान रखना है स्लीव्स कट करते वक्त। अब ये मुझे हल्का सा टेढ़ा लग रहा है तो इसलिए मैं सबसे पहले इसको सीधा कर देती हूँ ताकि हमारे कोई भी निशान टेढ़े ना हो। तो ये देखिए, मैं इसको ऐसे कट कर कर कपड़े को बिल्कुल सीधा कर दूँगी।
अब हम क्या करेंगे, ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा आप देख रहे हैं बॉर्डर के अलावा, वो हमारा फोल्डिंग के लिए होगा। और अब बॉर्डर से लेकर हम इसकी लेंथ का निशान लगाएँगे बॉर्डर से बॉर्डर मतलब बॉर्डर से लेकर ऊपर तक। तो हमारी जो स्लीव्स की लेंथ है वो है अठारह, बट मैंने यहाँ पर उन्नीस लिया है, एक इंच मैंने मार्जिन का प्लस किया है। तो ये देखिए दोनों तरफ़ से ऐसे उन्नीस पर ऐसे निशान लगाकर मैं इन दोनों निशानों को ऐसे आपस में मिला दूँगी। ये देखिए हमारी स्लीव्स की जो लेंथ है उसका निशान लग चुका है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारी स्लीव्स रहती है वो इस साइड से हमारी तीन इंच डाउन रहती है हमेशा। तो मैंने तीन इंच पर ऐसे निशान लगाकर ऐसे तिरछा अपना स्केल रखकर इसको ऐसे निशान लगा लिया है। अब हम आर्मोल की फिटिंग का निशान लगाएँगे। तो जो आर्मोल की फिटिंग थी वो है हमारी साढ़े आठ और उसमें मैं यहाँ पर डेढ़ इंच प्लस करूँगी। और जो बॉटम है हमारा वो मैंने रखा है सिक्स, तो छः इंच पर यहाँ पर निशान लगाकर डेढ़ इंच उसमें मैं मार्जिन का प्लस करूँगी। और अब फिटिंग वाले निशान को मैं फिटिंग वाले निशान से मिला दूँगी। और आर्म और जो हमारा मार्जिन वाला निशान है उसको मार्जिन वाले निशान से लगा दूँगी। ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा आर्मोल का निशान था इसका हम हाफ करेंगे और फिर यहाँ पर हाफ इंच ऐसे निशान लगाकर अब इस हाफ इंच के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर गोलाई दे देंगे आर्मोल की। ये देखिए इस तरह से हमने आर्मोल की गोलाई दे दी है और अब हम इसकी कटिंग करना शुरू करेंगे। तो हम इसे गोलाई के अकॉर्डिंग ही आर्मोल की कटिंग करेंगे। ये देखिए इस तरह से ये हमारी स्लीव्स की कटिंग हो चुकी है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम कट लगा देंगे ताकि हमें इसका मिडल मिल सके। अब हम, हमने दोनों स्लीव्स एक साथ काटी हैं और जो फ्रंट वाला हिस्सा होता है वो हमारा थोड़ा गहरा होता है, तो हमारी स्लीव्स का भी वो थोड़ा सा गहरा होता है। तो सिर्फ दो कपड़े को पकड़कर हमें ये इस निशान पर ऐसे इस कपड़े को काट देना है। ये देखिए सिर्फ दो कपड़े पकड़कर, ताकि दोनों दोनों स्लीव्स में से फ्रंट फ्रंट कटे, इस बात का ध्यान रखना है। तो ये हमारी पूरे सूट की कटिंग हो चुकी।